नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त MKS Mahisaini. दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है एकादश अध्याय, मतलब ग्यारहवा अध्याय, दोष आदि विज्ञानी है। दोष आदि मतलब दोष के तीन दोष हैं, वात, पित्त, कफ, उनके बारे में हम स्टडी करेंगे। इस अध्याय में दोष, धातु व मलों के सामान्य क्रम, वृद्धि, क्षय के लक्षण, मतलब दोष, धातु, मलों के सामान्य क्रम के क्या कार्य करते हैं, उनकी वृद्धि के और क्षय के लक्षण, वृद्धि होने पर क्या लक्षण उत्पन्न होते हैं और क्षय होने पर क्या लक्षण उत्पन्न होते हैं, ओज का वर्णन किया गया है। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि मैंने अध्याय एक से दस तक के चैप्टर के लेक्चर्स वीडियो मैंने अपलोड कर रखे हैं, प्लेलिस्ट बना रखी है ashtanga Hridaya के नाम से, आप वहाँ पे देख सकते हैं। आज हम ग्यारहवां अध्याय करेंगे। यह अध्याय आपकी फिजियोलॉजी की द्वितीय पार्ट है, फिजियोलॉजी का द्वितीय पार्ट, उसको पूरा कवर करता है। वहाँ का मतलब पूरा बेस, वहाँ का फिजियोलॉजी का द्वितीय पार्ट का पूरा बेस और फर्स्ट पार्ट का भी दो सौ का बेस क्लियर करता है। मतलब very very important chapter BAMS first year के हिसाब से। इस चैप्टर से आपकी पूरी फिजियोलॉजी क्लियर हो जाएगी। ये शॉर्ट नोट्स हैं, आपको यहाँ पे यहाँ पे बेसिक क्लियर होगा और आपके यहाँ पे समझने का तरीका पता चलेगा, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, आंसर कैसे देने वो आपको बताऊंगा, कौन सा श्लोक आपको याद करना वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो इस अध्याय में दोष, धातु, मलों के सामान्य क्रम, वृद्धि, क्षय और ओज का वर्णन किया गया। यहाँ तक बात हो चुकी थी। दोष, शारीरिक दोष तीन होते हैं। क्वेश्चन कोई भी पूछे आपसे, कभी कोई आपसे सीनियर क्वेश्चन पूछता है कि दोष कितने प्रकार के होते हैं, तो आपका ऐसे बोलना कि तीन प्रकार के होते हैं, गलत आंसर है ये, ठीक है। आपको बोलना है कि दोष दो प्रकार के होते हैं, दोष दो प्रकार के होते हैं, शारीरिक दोष और मानसिक दोष। शारीरिक दोष और मानसिक दोष। शारीरिक दोष होते हैं तीन, वात, पित्त, कफ, और मानसिक दोष होते हैं रज और तम। यह है मानसिक दोष। तो कभी भी कोई है ना आयुर्वेद का ज्ञाता आपकी टेस्ट लेगा, आपकी परीक्षा लेगा, कोई भी आप बातचीत में कभी सीनियर के सामने बात करोगे तो एक कॉमन क्वेश्चन हो जाता है कि कि दोष कितने प्रकार के होते हैं। हर कोई इंसान बोलता है, हर कोई व्यक्ति, हर कोई स्टूडेंट बोलता है कि तीन प्रकार के। वो बोलता है कि वात पित्त कफ। नहीं, दोष दो होते हैं, शारीरिक और मानसिक। शारीरिक दो होते हैं, वात पित्त कम, वात पित्त कफ, और मानसिक होते हैं रज और तम। वीडियो शुरू करूँ मैं इससे पहले आपको बताऊंगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और अपने दोस्त, अपने कॉलेज, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए। अब बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अविकृत मतलब प्राकृतिक लक्षण, मतलब अविकृत जिसमें कोई मतलब अशुद्धि नहीं है, ओनली साम्य अवस्था में, ना ज़्यादा है ना कम है, प्राकृतिक अवस्था के लक्षण क्या हैं। तो प्रत्येक दोष की बात करें, शारीरिक दोष की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो शारीरिक दोष तीन थे, वात, पित्त, कफ। अब तो उन तीनों की बात करेंगे, तो इन तीनों के आपको कोटेशन याद होने चाहिए। बहुत से स्टूडेंट मेरे पास कमेंट्स करते हैं कि सर हमको कौन सा श्लोक याद कराएं, कौन सा याद नहीं करना। तो इन तीनों के अविकृत वात लक्षण के मतलब प्राकृतिक शुद्ध साम्य अवस्था के बाद के लक्षण, पित्त के लक्षण और कफ के लक्षणों का आपको हिंदी कोटेशन याद करना ही है। आपके पास मेन बुक होनी चाहिए। देखो एक बुक होती है जो एग्जाम टाइम पे जल्दी जल्दी रिवाइज की जाती है, इसको मान लीजिए शॉर्ट नोट्स हैं, ठीक है, ये। और एक मेन बुक होती है वो आपके पास पीजी की तैयारी करने के लिए, आयुर्वेद के विशेषज्ञ बनने के लिए, आयुर्वेद के ज्ञाता बनने के लिए आपको मेन बुक होना जरूरी है। तो उस मेन बुक से आपको ये तीन क्वेश्चन याद करने हैं, ठीक है। तो अविकृत वात के लक्षण मतलब प्राकृतिक वात के लक्षण कि वात क्या कार्य करता है, कि दोष अपने बॉडी में दोष होते हैं वात पित्त का है, तो वात का क्या कार्य है अपने बॉडी में, अपने शरीर में, उत्साह, कि जो वात है ना जो उत्साह लाता है, कि जल्दी जल्दी जोश पैदा करता है, जल्दी जल्दी कार्य करने की क्षमता पैदा करता है। उच्छ्वास निश्वास मतलब सांस को अंदर लेना और बाहर लेना। चेष्टा मतलब इच्छाएं। वेग प्रवृत्ति, वेग प्रवृत्ति का सामान्य मतलब है तेरह तरह के धारणीय वेग है ना, उनकी मतलब भूख लगना, प्यास लगना, जितने भी वेग प्रवृत्ति, ये सारे वेग मतलब बात की वजह से आते हैं। इंद्रिय विषय ग्रहण और इंद्रियों के विषय ग्रहण मतलब जो अपनी इंद्रियां हैं, रसेंद्रिय है, चक्षुन्द्रिय है, श्रोत्रेंद्रिय है, मतलब इनका विषय ग्रहण मतलब इनका कार्य में लगाता है कि इनका जो देखने की क्षमता मतलब एक तरह से बात को हम नर्वस सिस्टम से कोऑर्डिनेट करते हैं। जो मतलब मॉडर्न में अपना जो बॉडी में वात दोष है उसको हम नर्वस सिस्टम से कोऑर्डिनेट करते हैं। ये मतलब नर्वस सिस्टम की तरह है, हर कोई मतलब उत्साह भी करता है, श्वास को अंदर लेना बाहर करना, चेष्टाएं, इच्छाएं, वेग प्रवृत्ति, इंद्रिय विषय ग्रहण। और आपको कोटेशन याद नहीं होता तो आपको ये याद होने चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब क्वेश्चन किस तरीके से आता है, तो क्वेश्चन दो नंबर में आते हैं, पाँच नंबर में आते हैं, दस नंबर में आते हैं, पंद्रह नंबर में आते हैं, बीस नंबर में आते हैं। अलग अलग यूनिवर्सिटी के हिसाब से अलग अलग क्वेश्चन आते हैं। तो आपको जिस हिसाब से क्वेश्चन आता है, जैसे कि दो नंबर का क्वेश्चन आएगा अविकृत वात के लक्षण लिखिए, कोटेशन लिख दिया, बात खत्म। आपको हिंदी याद है तो हिंदी लिख दो। अब आता है अविकृत, पाँच नंबर में आ गया, कोटेशन लिखा, ये लिखा। अब इनको एक एक को उत्साह ऐसे लिख के कि शरीर में जोश पैदा करता है, उत्साही लोग होते हैं, बात प्रकृति वाले व्यक्ति उत्साही होते हैं, जल्द ही उत्साहित होते हैं, कोई कार्य करने की जल्दी जल्दी चेष्टा होती है, ऐसे समझाना पड़ेगा। फिर आपको अगर दस नंबर में लेंदी क्वेश्चन आया है तो एक हर मतलब हर लक्षण पे एक विशिष्ट बातें लिखनी है, एग्जाम्पल देके समझाना है ताकि पेज का पेज भरे। देखो सीधी सी बात है, ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन है तो ज़्यादा पेज लिखने पड़ेंगे, ज़्यादा वर्ड्स लिखने पड़ेंगे, तो एक एक को समझाना है। देखो शब्द वही है, दो नंबर आए तो बिल्कुल सटीक टू सटीक आंसर, पाँच नंबर में इनको थोड़ा सा विस्तार से समझा दो, और दस नंबर में आप बढ़ा लिखने की आपको कैपेसिटी होनी चाहिए। अब बात करते हैं अविकृत पित्त के लक्षण मतलब प्राकृतिक पित्त के लक्षण। अब पित्त को किससे करते हैं मॉडर्न में? डाइजेस्टिव सिस्टम से कोरिलेट करते हैं, मतलब एक मिलता जुलता सा नाम है। तो पाचन का कार्य करेगा मेदा, बुद्धि, अस्थूलता, दर्शन, सुकुमारता, कांति दर्शन। देखो पाचन शक्ति मतलब खाने का पाचन करेगा, बुद्धि को बढ़ाएगा, ठीक है, अस्थूलता भारीपन को कम करेगा, मोटापा को कम करेगा, दर्शन सुंदर बनाएगा। जिसकी पाचन शक्ति अच्छी है ना उसके चेहरे पे एक तरफ से दर्शन मतलब एक अच्छा होता है, मतलब देखने लायक सुकुमार व्यक्ति, सुकुमार। देखो अगला वर्ड है सुकुमारता, जिसकी पाचन शक्ति अच्छी होती है उसका मतलब एकदम त्वचा का वर्ण है एकदम चमकदार होता है, मतलब दर्शन में अच्छा होता है। कांति दर्शन मतलब कांति दर्शन लाता है एक तरीके से। सुकुमारता मतलब गोरा राजकुमार जैसा टाइप के जो पित्त प्रकृति वाले होते हैं वो सुकुमार वाले व्यक्ति होते हैं, अच्छे होते हैं दिखने में, नैन नक्श वाले होते हैं, ठीक है। अब सेम इसी तरीके से कि इसमें भी वही दो नंबर के, पाँच नंबर के, दस नंबर के, बीस नंबर के क्वेश्चन आएंगे। दो नंबर में आता है तो श्लोक लिखना है, पाँच नंबर में आता है श्लोक के साथ हिंदी अनुवाद और इनका वर्णन करना है, और दस नंबर या बीस नंबर में आता है तो इनको विस्तार से समझाना है। अलग अलग आचार्यों ने, जैसे ये तो ashtanga Hridaya की बात है, जैसे फिजियोलॉजी में यही क्वेश्चन आ जाता है तो चरक ने क्या बोला, सुश्रुत ने क्या बोला, ashtanga Hridaya में क्या बोला, वो लिख सकते हो। तो इस तरीके से दस नंबर का क्वेश्चन बनता है बड़ा, इसलिए बीस नंबर का क्वेश्चन बनता है बड़ा, क्योंकि अलग अलग आचार्य वहाँ पे लिखे जाते हैं। अब तो अपन ashtanga Hridaya की बात करें तो एक श्लोक चलता है यहाँ पे। अविकृत कफ के लक्षण, मतलब प्राकृतिक कफ के लक्षण बॉडी में क्या कार्य करता है? दृढ़ता, स्निग्धता, सहनशीलता, संधियों को मजबूत करना और क्षमा। अब देखो क्या है, कफ, स्निग्ध, ठीक है, दृढ़ता लेके आता है, मजबूत बनाता है। कफज प्रकृति वाले व्यक्ति होगा ना, एकदम सॉलिड व्यक्ति होते हैं। तो कफ के लक्षण है कि दृढ़ता लाता है, स्निग्धता लाता है, सहनशील व्यक्ति को सहनशील बनाता है, संधियों को मजबूत करता है, मतलब जोड़े जॉइंट जितने भी हैं उनको मतलब श्लेष्मा प्रदान करता है तो मजबूत बनाता है। और क्षमा मतलब एक तरीके से अच्छे गुणों वाला, क्षमा से अपन यहाँ पे उलट रहे हैं, जितने भी सात्विक गुण हैं, जितने भी अच्छे गुण हैं व्यक्ति में अंदर होते हैं, तो मतलब अब तीनों दोषों की मतलब प्राकृतिक लक्षण आप समझो। यहाँ पे मतलब एक आपको बेसिक बहुत बात बताता हूँ, बेसिक पॉइंट बताता हूँ। कोई व्यक्ति वातज प्रकृति वाला होता है, कोई पित्तज प्रकृति वाला होता है, कोई कफज प्रकृति वाला होता है। तो जो कफज प्रकृति वाले होते हैं उनमें ये गुण ज़्यादा पाए जाएंगे, सहनशील होगा, अच्छे गुण वाला होगा, दृढ़ता होगा, स्निग्ध होगा, ठीक है, उनके जोड़े मजबूत, कंधे कांटे सब मजबूत रहेंगे। वात प्रकृति वाला होगा जो उत्साही होगा, जल्द मतलब हर काम को तेजी से करने वाला, कि नर्वस सिस्टम तेजी से काम करता है ना, एकदम फुर्तीला आदमी, चहल पहल करने वाला, इसी तरीके से। और पित्तज प्रकृति वाला बुद्धिमान होगा, पतला होगा और मतलब राजकुमार की तरह दिखने वाला होगा। इस तरीके से कोई व्यक्ति बोलता है ना, तो ये अगर जिस, जिस दोष मतलब जिस दोष के शरीर में ज़्यादा है तो उसी के गुण उसमें पाए जाते हैं। अगर तीनों सम है तो बेस्ट है, मतलब समझ प्रकृति एकदम बेस्ट है, श्रेष्ठ है, तीनों सम की, क्योंकि तीनों के गुण समान रहेंगे उसमें, वो उत्साही भी रहेगा, दृढ़ भी रहेगा, सुखा सुकुमार भी रहेगा, अच्छा रहेगा। तो क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, दो नंबर में आता तो कैसे लिखना है, पाँच नंबर में आता है तो कैसे लिखना है, और दस नंबर में आता है तो कैसे लिखना है। अब ये तो थे प्राकृतिक, अब यही विकृत हो जाए तो क्या करेंगे। अब विकृतता दो प्रकार से होती है, मैं आपको बता दूं, विकृता विकृत लक्षण, आपको क्वेश्चन आ जाता है कि वात के विकृत के लक्षण लिखें, तो आप विकृत में सोचोगे छह के लिखने की वृद्धि, तो विकृतता हमेशा दो प्रकार होती है, वृद्धिजन और क्षयजन, तो आपको दोनों लिखनी है। एक अच्छे स्टूडेंट की तरह बगैर कुछ सवाल किए, बगैर कुछ माइंड में डाउट लिए, जब मतलब कुछ पूछिए, उसकी कमियां पूछी हैं, वृद्धिजन क्षयजन, तो विकृत लक्षण पूछे तो आपको दोनों लिखना है। तो अब बात करते हैं हम वात की। वात अगर शरीर में वृद्धि होगी तो क्या होगा, वात क्षय होगी तो शरीर में क्या होगा। वात की वृद्धि होगी मतलब शरीर में वात के गुण क्या है, तत्र रुक्षो लघु शीतो खर सूक्ष्म च अनिल। तत्र रुक्ष रुक्षता बढ़ेगी, ठीक है, कृशता, कालापन, उष्ण कामता, कंप, मल अवरोध और निद्रा नाश, ये मतलब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। अब देखो आपको मैं समझाता हूँ। तत्र रुक्ष लघु शीतो खर सूक्ष्म च अनिल, रुक्ष रुक्षता बढ़ती है मतलब वात के गुण है, ये तो गुण हो गए। अब ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करोगे तो मतलब गुण में ज़्यादा वृद्धि होगी ना, तो बॉडी में वही सब सिस्टम पैदा होंगे, तो मतलब वृद्धि जन लक्षण पैदा होगी इसमें कि शरीर सूख जाएगा, मतलब रुक्षता पैदा होएगा। पहले ही मतलब पतला रहता है वात प्रकृति वाला, कृश हो जाएगा मतलब बिल्कुल कमजोर, कालापन बिल्कुल काला हो जाएगा, उष्ण कामता जैसे गर्मी से जला हुआ व्यक्ति होता है ना, उष्ण कामता, कंप, मल अवरोध, उनके सारे मल अवरोध जितने भी मतलब मूत्र अवरोध है, मल का अवरोध है, शुक्र का अवरोध है, जितने भी अवरोध हैं वो हो जाएंगे। उस व्यक्ति को रात में नींद नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि रात को नींद क्यों कब आती है, कफ की वृद्धि होने के कारण रात को नींद आती है। लेकिन यहाँ पे तो क्या है, रात बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, इसलिए निद्रा नाश, उस व्यक्ति को रात में नींद नहीं आएगी, ठीक है। और छः जन मान लो बात कम हो गया, बात कम होने का सीधा सा मतलब है कि कफ बढ़ गया, शीतलता, अल्प सम्मान, संज्ञा और कफ वृद्धि के लक्षण। देखो अगला पॉइंट आ गया ना, कफ वृद्धि के लक्षण, क्योंकि वात का विपरीत के गुण है कफ के। अगर वात छह हो रहा है तो समझ लो ऑटोमेटिक कफ बढ़ रहा है, कफ ज़्यादा हो गया तभी तो वात कम हुआ। तो कफ वृद्धि के लक्षण, कफ वृद्धि के क्या लक्षण है, मंदाग्नि। देखो एक लाइन लिख दी यहाँ पे, कफ वृद्धि के लक्षण। आपको वहाँ पे ये नहीं लिखना है कफ वृद्धि के लक्षण, आपको लिखना है कफ वृद्धि के लक्षण, फिर ऐसे करके ये लिखना है मंदाग्नि, निंद्राधिक, गुरुता, आलस्य, श्वेतता, शीतलता, श्वासकाश, लालसरा, क्योंकि ये कफ वृद्धि के लक्षण आपको यहाँ लिखने हैं। आप कहीं एग्जाम में लिख दो कि फलां, आप बहुत से बच्चे करते हैं ना कि इस चैप्टर की इतने लाइन पे इसका आंसर लिखा है, टीचर थोड़ी जाएगा देखने, आपको लिखना है यहाँ पे, आपको पता है कि कफ वृद्धि के लक्षण तो समान है, लेकिन आपको ये लिखना है। अगर कफ वृद्धि होगी मतलब शीतल हो जाएगा, अल्प वासण, संज्ञा मोह, उसको आलस्य आता रहेगा, और कफ वृद्धि के जो मंदाग्नि आप, आप बात करेंगे आगे इसमें, तो इसको मैं समझा दूंगा आपको।
ठीक है, अब पित्त के बारे में बात करेंगे। वृद्धि जन मतलब अगर पित्त की ज़्यादा मात्रा बढ़ जाती है बॉडी में, अपने शरीर में, तो क्या होगा? भूख प्यास, खाना जल्दी जल्दी पचेगा तो भूख भी लगेगी, प्यास भी लगेगी। अग्नि बढ़ गई मतलब पित्त एक तरीके से अग्नि होती है, धा मतलब जलन होगी। अनिद्रा, मल मूत्र नेत्र त्वचा में पीलापन, ये मात्रा है कि पित्त की मात्रा बढ़ेगी तो स्वाभाविक बात है पीलापन बढ़ेगा पूरी बॉडी में, मतलब पीला पीला दिखेगा व्यक्ति, तो मल का भी पीलापन ज़्यादा आएगा, मूत्र भी पीलापन, नेत्रों में भी और त्वचा में भी पीलापन के स्पॉट देंगे तो मतलब पूरा व्यक्ति पीला हो जाएगा। अब आता है कि क्षय हो गया, बिल्कुल मतलब कम हो गया, तो मंदाग्नि, मंदाग्नि का मतलब है खाना पचेगा नहीं। जब डाइजेस्टिव सिस्टम एक तरीके से पित्त है वही कमजोर हो गया, वही कम हो गया, तो मंदाग्नि, मंदाग्नि का मतलब है खाना नहीं पचना। सीता, अगर उष्णता ये धा है मतलब, ठीक है, पित्त का मतलब धा है, तो यही कम हो जाएगी तो शीतता मतलब ठंडापन हो जाएगा। त्राह हानि, चार मतलब हानि होगी शरीर में, मतलब एकदम से लो डाउन में जाएगा शरीर। आते हैं कफ वृद्धि के लक्षण। हम विकृतता की बात करते हैं, विकृतता दो प्रकार की होती है, वृद्धिजन और क्षयजन। तो हम कफज के वृद्धि लक्षण, अब क्वेश्चन आता है, देखो जब भी क्वेश्चन आता है ना, लेंदी क्वेश्चन आता है, सब क्वेश्चन पूछते हैं कि बड़े क्वेश्चन किस तरीके से आता है। बड़ा क्वेश्चन कभी सिंगल क्वेश्चन नहीं आता, तो वो पूछेगा कि कफ के प्रकृत कम लिखिए एक क्वेश्चन, फिर उसका दूसरा क्वेश्चन आता है उसी क्वेश्चन में कि वृद्धि के लक्षण लिखिए, क्षय के लक्षण लिखिए और कफ की निरुक्ति और व्युत्पत्ति लिखिए। देखो एक ही क्वेश्चन में पाँच से छः क्वेश्चन होते हैं, आपको अलग अलग से हेडिंग लिख के अलग अलग से आंसर देने होते हैं, तब आपका एक सूटेबल दस नंबर का या पंद्रह नंबर का क्वेश्चन बनता है। आप क्या है कि एक लाइन से स्टार्ट करते हो, यहाँ पे ख़त्म करते हो, तो सब उसी में एक में कर देते हो, गलती कर देते हो, तो नंबर नहीं मिल पाते। हम बात करते हैं कफ। कफ ज़्यादा हो जाएगा शरीर में, मतलब बहुत ज़्यादा कफ हो गया, तो क्योंकि कोई भी चीज़ हो, कितना ही अच्छा हो, कितना ही कम हो, कितना ही बुरा हो, सब में ही अच्छी लगती है, उससे ज़्यादा जाओगे तो नुकसान है। कफ ऐसे तो अच्छी बात है मतलब बॉडी में रहना, लेकिन जब ज़रूरत से ज़्यादा तो नुकसान करती है। कोई भी व्यक्ति हो मतलब ज़रूरत से ज़्यादा हो तो नुकसान करेगा। तो कफ मंदा नहीं रहेगा, नींद अधिक आएगी, गुरुता आएगा, मतलब शरीर भारी भारी सा लगेगा, आलस आएगा, शरीर मतलब श्वेत दिखेगा। जैसे पित्त में पीलापन होता है ना, वैसे कफ में श्वेत लगेगा। शीतता, श्वास कास और लाला स्राव, मतलब ज़्यादा मतलब स्निग्धता आएगी तो लाला स्राव होगा, मतलब ज़्यादा लार आएगी और श्वास कास की बीमारियां उत्पन्न हो जाएंगी। शीतलता, शरीर शीतल रहेगा कई हफ्तों के, ठीक है। अब आता है भ्रम, मतलब ये छह के लक्षण है। हृदय ध्रुव संधियों में शीतलता, कपाशय में शून्यता, कफ स्थान, मतलब कफ का क्षय हो गया तो कफ का क्षय होने का मतलब है कि बात की वृद्धि।
मतलब वात की वृद्धि। अब यहाँ पे देखो मैंने ये ऐसे कफ की वृद्धि के लक्षण मैंने ये बताया। अब मैं यहाँ से बोलता हूँ कफ क्षय हो रहा है, कफ क्षय हो रहा है, तो कफ क्षय मतलब वात वृद्धि, तो मैं ये बताना चाहिए था ना। आप ये भी लिख सकते हो कफ क्षय होने पर कृशता भी आएगी, कालापन भी आएगी, लेकिन यहाँ पे कुछ स्पेशल इफेक्ट मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहाँ पे ये बताया नहीं। तो आप ये भी लिख सकते हो, जहाँ आपको कुछ याद नहीं होता ना तो एक कॉमन सेंस एंड लॉजिक लगा के ये भी लिख सकते हो, क्योंकि अपोजिट है, वात और कफ दोनों अपोजिट हैं। अगर क्षय हो रहा है तो मतलब वात वृद्धि हो रहा है। तो यहाँ पे भ्रम, हृदय द्रव, हृदय द्रव मतलब जो अपना हार्ट है उसमें प्रॉब्लम आने लगेंगी, है ना। संधि में शीतलता मतलब जितना भी लिक्विड है वो खत्म हो गया, जितना भी स्निग्ध द्रव है वो खत्म हो गया, तो संधियां दर्द करने पड़ेंगी, जोड़े सुन्न हो जाएंगे। और कपाशय में सुन्नता, कफ स्थान में जितने भी है ना कफ, क्योंकि संधि में कफ का स्थान है, बोधक कफ है, जितने भी कफ हैं, पांच प्रकार कफ है, अपन आगे बात करेंगे या अगले चैप्टर में बात करेंगे। तो जितने भी कफ हैं उनमें कफ स्थान में कफ, कफ खत्म हो गया मतलब क्षय हो गया तो शून्यता, कफ का स्थान नहीं मतलब हो गया, मतलब एक तरह से रुक्षता आ गई। अब इसको कपाशय में शून्यता का मतलब है कृशता आ गया, कालापन आ गया, कंप आ गया, अवरोध हो गया, निद्रा नाश हो गया, एक तरीके से ये, ठीक है। अब चिकित्सा, वृद्धि में चिकित्सा, अगर तीनों दोषों की वृद्धि है तो क्या चिकित्सा होगी? पित्त व कफ। अब देखो ध्यान रखना, पित्त व कफ की बात है, वृद्धि में लंघन और अपतर्पण करें। लंघन का मतलब है उपवास करना। मान लो कफ की वृद्धि है, पित्त की वृद्धि है, तो लंघन और अपतर्पण। लंघन का मतलब है एक तरीके से एक, हाँ ऐसे देखिए इसको मैं आपको बताता हूँ। पित्त में तो कीजिए लंघन, कफ में कीजिए अपतर्पण, दोनों की एक ही चिकित्सा है, मतलब इन दोनों की वृद्धि में लंघन और अपतर्पण। लंघन का आगे व्यायाम कीजिए, उपवास कीजिए, हल्का भोजन खाइए, लघु भोजन खाइए जो जल्दी पचे, ठीक है। और अपतर्पण का जो ऐसा भोजन खाइए जो लघु हो, जल्दी पचे और शरीर को मतलब गुरुता से और न ले जाए, सूक्ष्मता की ओर लेके जाए, मतलब वा, वातज वाले गुण वाला भोजन कीजिए ताकि वो शरीर रूखा बना बने, मतलब स्निग्धापन खत्म हो, जितना भी जो भारी द्रव है वो उनसे बचें और मतलब हल्का भोजन करें। लंघन तो करना ही है, बहुत से व्यक्ति लंघन नहीं कर पाते, तो के लिए अपतर्पण की बात की है। और वात वृद्धि में, वात वृद्धि में संतर्पण और ब्राह्मण करें। व्रण मतलब संतर्पण मतलब गुरु भोजन, स्निग्ध, स्नेह मतलब मोटापा बढ़ाने वाला, चिकनाई युक्त वाला भोजन करें। ये तो हो गया मोटा भाव। मतलब संतर्पण मतलब एक तरीके से व्यक्ति को तरोताज़ा करना है, हष्ट पुष्ट करना है, यूस पिलाना है उसको, मतलब स्नेह खिलाना है, घी खिलाना है, दलिया एक तरीके से घी युक्त दलिया खिलाना है, एकदम बढ़िया वाला मतलब गुरु भोजन, पौष्टिक भोजन खिलाना है ताकि शरीर में जान आए, अच्छा पचे। वो बात वृद्धि में ये तो बात वृद्धि में जितना स्निग्ध खिलाओगे तो बात का अपोजिट चिकित्सा होती है, तो बात हमेशा शांत होगा। ये हो गई समझ आई चिकित्सा। तो मतलब पित्त और कफज में लंघन और अपतर्पण है, और बात वृद्धि में अगर बात किस किसी व्यक्ति में बात की वृद्धि हुई है तो ऑटोमेटिक है कि रुक्षता कृशता बढ़ी हुई है, तो उसको कम करने के लिए हमें स्निग्ध वाले भोजन करने चाहिए। अब पित्त और कफ की वृद्धि हुई हुई है तो ऑटोमेटिक है कि भाई कफ स्निग्ध द्रव ज़्यादा है अपने ऑटो, मतलब इनकी ज़्यादा वृद्धि है तो ऑटोमेटिक ये बढ़े हुए हैं, तो इनको कम करना है। तो लंघन और अब बात में, बात वृद्धि में मतलब रुक्षता बढ़ी हुई है। देखो गुणों से चलना चाहिए, कोई भी आप लॉजिक सेट करो तो गुणों के हिसाब से सेट कीजिए। वात वृद्धि में रुक्षता चंचलता बढ़ी हुई है तो उसका अपोजिट क्या है, कफज वाले गुण वाला या हार विहार कराओ तो संतर्पण भ्रमण हो जाता है। अब आते हैं छह चिकित्सा में, पित्त व कफ छह में भ्रण करें, मतलब पित्त का और कफ छह का, देखो ये और ये, मतलब लॉजिक देखिए आप, पित्त व छह में हो गया तो वात वृद्धि वाली चिकित्सा, और वात छह में लंघन ये वाली चिकित्सा। अब इसका लॉजिक समझिए, मतलब पित्त और कफ का क्षय हो गया बॉडी में, मतलब कफ का क्षय मतलब स्निग्ध वाला, मतलब लिक्विड स्निग्ध द्रव कम हो गया, छः मतलब है कम हो गया, इसको बढ़ाना है। इसको बढ़ाने का किस तरीके क्या बढ़ाएंगे यार, मतलब इस इनको बढ़ाना है तो स्निग्ध भोजन कराओ, संतर्पण कराओ, ब्रह्म भ्रण कराओ, मतलब वही बात है, भ्रण कराओ मतलब एक तरीके से गुरु भोजन खिलाओ, स्निग्ध भोजन खिलाओ, घी खिलाओ, मज्जा खिलाओ। पित्त और कफ ऑटोमेटिक, जैसे पित्त में अपन अग्नि, अग्नि में घी डालने से अग्नि प्रज्वलित होती है ना, वही बात है, सेम है। लॉजिक लगाओ, क्वेश्चन का आंसर पाओ, बगैर कुछ आयुर्वेद को समझने की जरूरत है, रटने की जरूरत नहीं है। और बात छः में लंघन, मतलब बात छः हो गया, मतलब बात कम हो गया एक तरीके से, मतलब बात के लक्षण कम हो गए। बात के लक्षण क्या है, तत्व रुक्ष, रुक्षता कम हो गई, इस रुक्ष लघु, लघुता कम हो गई, जितने बात के गुण वो कम हो गए, मतलब है उनको बढ़ाने के लिए क्या होता है, लंघन चिकित्सा होती है। ओके, I hope आप मतलब बात को बढ़ाना है, बात की चिकित्सा छः, बात छः है मतलब बात कम हो गया तो बात को बढ़ाना है। बात किस तरीके से बढ़ेगा, रुक्षता से। रुक्षता कैसे बढ़ेगी, व्यायाम करने से, लघुता लाने से, ऑटोमेटिक सिस्टमेटिक तरीके से। I hope आपको मैंने आज ये बताया कि तीनों दोषों के बारे में बात की है, वात पित्त कफ के प्राकृतिक लक्षण, क्षय वृद्धि के लक्षण, और चिकित्सा। अब धातुएं हैं, धातुओं के बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे। आई होप आपको लाइक पसंद आया होगा वीडियो। अब पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने कॉलेज, अपने फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हम जल्दी सेकंड वीडियो अपलोड करेंगे। माफ़ करना, मैंने वीडियो बनाने में काफ़ी देरी कर दी। मैं अब डेली वीडियो बनाऊंगा। कुछ प्रॉब्लम थी, शायद आपको पता है क्या प्रॉब्लम थी, किस वजह से मैंने वीडियो नहीं बना पाया। आई होप आप समझेंगे। Thank you. और वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।